हेलो बच्चों, कैसे हो? तो क्या तुम लोग तैयार हो आज की नई और मज़ेदार कहानी सुनने के लिए? आज की कहानी का टाइटल है, नाम है तीन काम, थ्री वर्क्स। एक बार की बात है, एक शहर में दो गरीब दोस्त रहते थे। एक का नाम था रामू, एक का नाम था शामू। वो दोनों दोस्त एक बार एक सेठ के पास में नौकरी मांगने के लिए गए। सेठ का नाम था करोड़ीमल। सेठ ने बोला कि ठीक है, मैं तुम लोग को नौकरी तो दे दूंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है। तो रामू ने बोला, क्या सेठ है, क्या शर्त है सेठ जी? बोला, अगर तुम लोग कोई भी एक काम अगर ठीक से नहीं कर पाओ तो मैं उस काम नहीं करने का चार सौ रुपया तुम्हारी सैलरी से काट लूँगा। बोला, ठीक है सेठ जी, और सैलरी कितनी होगी? तो बोला, सैलरी तुम लोग की महीने की बारह सौ रुपये होगी, ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़। दोनों दोस्त खुश हो गए और उन्होंने पूरे अच्छे से मन से पूरे महीने काम करना शुरू कर दिया। जो भी सेठ बोलता था करोड़ीमल कि अरे रामू ये काम करो, तो वो फटाफट रामू जाके काम कर देता था। शामू को बोलता था पूरे दिन भर ये खेत जोत दो, तो वो पूरा खेत ठीक से तैयार कर देता था। पूरे उनतीस दिन वो लोग ने कड़ी मेहनत से पूरे सब काम, जितने भी काम बोले वो काम पूरा कर दिया। करोड़ीमल भी सोचने लग गया, अरे ये तो पूरा काम करने लगे, अगर ऐसे काम करेंगे तो मुझे तो इनको पूरी सैलरी देनी पड़ेगी। तीसवा दिन भी आ गया, महीने का आखिरी दिन भी आ गया। तो दोनों दोस्त खुश खुश होके सेठ के पास गए। बोला, सेठ जी आपने जैसे जैसे बोला हम लोगों ने पूरा काम कर दिया, अब हमें आज आप, आप, आप अपनी सैलरी दे दो हमें। सो तो सेठ बोला, अरे रामू जरा रुको, आज तो तीसवा दिन है, पूरा दिन बाकी है, मेरे को तुम लोगों से तीन काम करवाने हैं, अगर ये तीन काम कर दिए तो मैं तुम्हें सैलरी दे दूंगा। तो श्यामू बोला, हाँ सेठ जी बताइए क्या काम है। तो सेठ ने बोला, वो जो छोटी हांडी देख रहे हो ना? बोला हाँ, मिट्टी की बनी हुई। बोला हाँ सेठ जी। बोला उस छोटी हांडी में उस बड़ी हांडी को डाल दो। श्यामू सोचने लगा, सेठ जी ये कैसे मुमकिन है कि छोटी हांडी में बड़ी हांडी में तो छोटी हांडी जा सकती है, लेकिन छोटी हांडी में बड़ी हांडी कैसे जाएगी? बोला वो मेरे को पता नहीं। बोला सेठ जी दूसरा काम क्या है? बोला दूसरा काम ये है कि गोदाम में जितने भी चावल के दाने गीले हैं उनको सिर्फ गोदाम में फैला के सुखाओ, उनको बाहर मत आने देना, बाहर आओगे तो वो काम नहीं माना जाएगा। वो लोग सोचने लगे, अरे गोदाम तो इतना है, पूरा अंधेरा रहता है, वो सूखेगा कैसे? बोला सेठ जी तीसरा काम क्या है? तो तीसरा काम ये है कि तुम लोगों को ये बताना पड़ेगा कि मेरे सिर का वजन कितना है, धड़ का नहीं, पूरी बॉडी का नहीं, सिर्फ सिर का वजन कितना है ये बताना होगा। तीनों जन सोचने, वो दोनों जन सोचने लगे, अरे सेठ तो ये चालाकी कर रहा है, करोड़ीमल को अब पैसे नहीं देने इसलिए ऐसे ऐसे हमसे काम करवाने की सोच रहे हैं। वो लोग दोनों समझ गए, रामू और शामू, कि अब तो सैलरी नहीं मिलेगी। वो लोग दुखी होके बाहर चले गए।
बाहर चलते चलते शहर में घूम रहे थे, तभी उनका एक दोस्त मिला उनको। बोला अरे रामू, सामू क्या हुआ, इतने दुखी क्यों? बोला देखना यार, करोड़ीमल के यहाँ हम लोग नौकरी करने के लिए गए थे, उनतीस दिन पूरे अच्छे से काम किया, लेकिन अब तीसरे तीसवें दिन उसने ऐसे ऐसे काम करने के लिए बोला। बोला क्या काम बताया? तो शामू ने पूरे तीनों काम उस अपने दोस्त को बता दिया। बोला बस इतनी सी बात। तो रामू बोला क्या तुमको पता है कैसे कर सकें? बोला हाँ। तो उसके दोस्त बोला अरे हाँ, एकदम अच्छे से बता सकता हूँ कि कैसे कर सकते हैं। बोला तो फिर बता बता। तो धीरे से कान में, दोनों के कान में वो बता दिया कि तुम लोगों को ऐसे काम, पहला काम ऐसे करना, दूसरा ऐसे करना, तीसरा ऐसे करना, बता दिया। अब दोनों दोस्त खुश हो गए। बोला अरे वाह, इससे तो हमें पूरी सैलरी मिल जाएगी। और वो लोग खुश खुश करोड़ीमल के घर चले गए। करोड़ीमल ने उनको आके देखा, बोला अरे तुम लोग तीनों काम कर दिए? बोला नहीं सेठ जी, बस करनी आए हैं, अभी तो पूरा दिन बाकी है, अभी कर देते हैं। बोला ठीक है, जाओ पहले उस छोटी हांडी में बड़ी हांडी को डाल दो। तो बोला ठीक है सेठ जी। तो रामू गया और जो बड़ी हांडी थी उसको उठा के पटका और बड़ी हांडी पूरी टूट गई। तो करोड़ीमल चिल्लाया, अरे बेवकूफ़, ये क्या कर दिया तूने? बोला सेठ जी आपने बोला डालने को, आपने ये थोड़ी ना बोला था कि उसके अंदर पूरी साबुत डालनी है, ये टुकड़े को टुकड़े कर डाल दूंगा और हांडी में चली जाएगी। सेठ सोचने लगा अरे ये तो बड़ा चालाक हो गया। बोला ठीक है ठीक है, ये काम हो गया। बोला हाँ सेठ जी ये काम हो गया। बोला ठीक है, जाके अब गोदाम में जाके वो चावल को सुखा के आप फटाफट। तो वो लोग गए दोनों जन और पूरे गोदाम में पूरे चारों तरफ चावल को फैला दिया। सेठ आके देखा करोड़ीमल, बोला अरे ये फैलाने से क्या होगा, इनको सूखने के लिए धूप और हवा चाहिए। बोला हाँ सेठ जी, वो धूप और हवा भी लाएंगे। बोला कैसे लाओगे? वो लोग तुरंत गए और बाहर से हथौड़ा लेके आए और पूरे गोदाम की चारों दीवारों को तोड़ दिया और ऊपर छत को भी तोड़ दिया। अब सूरज पूरा उसके ऊपर, वो चावल के ऊपर पड़ा और वो सूखने लग गया। करोड़ीमल चिल्लाने लग गया, अरे तुम लोगों ने ये क्या कर दिया, मेरा गोदाम तोड़ दिया। बोला सेठ जी आपने तो सुखाने के लिए बोला था, ये थोड़ी ना बोला था कि गोदाम मत तोड़ना। बोला अच्छा तुम लोग बहुत चालाक हो गए हो लगता है। बोला अब मेरा तीसरा काम करके बताओ। बोला तीसरा काम क्या था? बोला मेरे सर मेरे सर का वजन बताओ कितना है। बोला ठीक है सेठ जी अभी बताते हैं। और शामू गया और दौड़ के बड़े साथ चक्कू लेके आया। बोला सेठ जी आपका सर का वजन बढ़ाने के लिए, बताने के लिए हमें आपका सर काटना पड़ेगा। बोला अरे बेवकूफ़ ये क्या कर रहा है? बोला तो सेठ जी वो वजन बताने के लिए तो हमें काटना ही पड़ेगा, तभी ना तोल पाएंगे। तो आप एक काम करिए, चुपचाप खड़े रहिए, मैं भी इस चक्कू से आपका सर काट देता हूँ। और सेठ करोड़ीमल घबरा गया। बोला अरे नहीं नहीं नहीं, मैं मान गया मान गया, तुम लोग तीनों काम कर सकते हो और तुम लोगों ने तीनों काम कर दिया, ये लो तुम्हारे बारह सौ रुपये और ये लो तुम्हारे बारह सौ रुपये। भाई मैं मान गया, तुम लोग चालाक हो, समझदार हो।
तो दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि अगर बुद्धि से काम किया जाए तो हर एक मुश्किल से मुश्किल काम भी अपने कर सकते हैं। कभी भी हिम्मत मत हारो और अच्छी अपनी बुद्धि से पूरे काम करो। अगर दोस्तों, अगर ये कहानी तुम लोग को अच्छी लगी है तो नीचे कमेंट्स में लिखो और प्लीज़ लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। मैं आप तुम तुम लोग का अंकल कल फिर से एक नई कहानी के साथ आऊँगा। तब तक के लिए गुड नाइट, स्वीट ड्रीम।